हईलो दूस्तों देखिए आज का जो टोपिक है वह है आपका फाटीगेशन के बारे में बवाथ में तो कि परिखेशन जो आपके दो सब्वत बना है पहला आता है आपका फाटी लाइजन और दूसरा आता है आप तो फर्टिगेशन में क्या होता है यह आपका पहुत ही अच्छा और इंट्रेस्ट्टिगेशन देखी क्या होता है fertilizer plus irrigation means fertilizer और irrigation दोनों को साथ-साथ देने की पद्दती या दोनों को साथ-साथ देने की विधी को ही हम अब इसकी अदिया परवासा की बात करें तो सचाई जल के साथ और वर्वरक को देना या और वर्वरकों को देना ही आपका Fertigation कहलाता है ठीक है Fertigation कहलाता है Fertigation जो है यह आपका एक Micro-Irrigation System Micro-Irrigation System के अंतरगर आने वाली एक तक्नीक है जहां पर हमने एक विकास किया और उसके जब हम अध्रसर हुए तो हमने सोचा कि कोई Fertigation में जो है क्या कि Fertilizer और Irrigation कोई Fertilizer देने की ऐसी पंधती को विक्सित किया जाए ताकि Fertilizer का अच्छी तरीके से उप्योग हो उसका Fertilizer का जो उप्योग दच्छता है वह कैसे बढ़ाई जाए तो देखिए क्या हमने इसमें Fertilizer और Irrigation दोनों को साथ साथ दिया देखिए जैसे इसको हम समझेंगे कैसे जैसे आप Medicine लेते हैं तो Medicine को लेने के लिए हम क्या करते हैं यदि आप एक ग्लास आप Medicine पहले तो आप कुछ टैबलेट Medicine के ले रहे हैं ऐसे उसके बाद Water अलग से ले रहे हैं तो इसको हम Water और Medicine दोनों को लेने के लिए हम क्या करें सबसे अच्छा तरीका हमारा यह होगा कि एक लास वाटर लें और Water में Medicine को गोल लें और गोल करके पी जाएं यह अपका तरीका जो है यह सबसे बेस्ट तरीका होगा और जैसे ही उसमें स्वाटर में अब्सॉर्ब हो जाएगा तो हमारे बॉड़ी भी अच्छी तरीकी सर्मेडिसन को अब्सॉर्ब कर लेगी में इस दोसकी उप्योग दच्छि किस रूप में दिया जाता है ज्यादा तर किसाप Jaffa को ब्रॉड कास्टिंग box का क्या मतलब होगा इस प्रकार सिंफ चुछ होता एक यूणिफर्म रूप में चौन के रूप में समान रूप से करने के लिए हमने क्या ही उप fled Mr. Ja Jim Brug गोल दिया और उस गोल को ही हमने पौधों को पौधों के पौधों तक पहुंचा दिया यही पत्यति आपकी कहलाती है अब देखिए जो ब्रॉड कास्टिक विदी थी उसमें उसके ड्राबैक क्या थे साइड प्रक्ट क्या थे उनको समझते हैं देखिए हम क्या करते हैं चि सबसे अच्छी पत्यति तो इसके लिए यह होगी कि हम सभी के पास जाएं और दस-दस रोटियां उनको हम पकड़ा देखिए करके सबसे अच्छी पत्यति तो यह होगी लेकिन हम क्या करते हैं जैसे ब्रॉड कास्टिंग को यदि हम मत्य नजा रखते हुगे इस काम उधा पूरी तरीके से नहीं हो पाएगा तो हमें क्या करना है सबसे अच्छी पत्यति उसके लिए क्या अपनानी है नीचे जा करके सबसे अच्छे दस-दस रोटियां हम सभी गरीबों में बित्रड कर देते हैं यह हमारा सबसे अच्छा जो है एग्जामपल है तो देखे इसी क्या कि फर्टिलाजर को ही हमने इरिगेशन वाटर में उसको दोनों को करके प्रती पौदे के इसाब से उसमें जो है किसी इस चाही की पद्धती से देने का हमने विकास किया तो देखिया इसके लिए हमें कोई ऐसी पद्धती भी चूज करनी चाहिए select करनी चाहिए जिसम मैं सबसे ज़्यादा water use efficiency जिसकी सबसे जादा हो तो water useुज इफिसियंस यदि आप होता है drip irrigation तो drip irrigation की water huge efficiency लगबाग 90-95 प्रत्सत तक होती है लेकिए drip irrigation के बारे में यदि आपको जानकारी है तब ठीक है और यदि आप इसके बारे में संपूर जानकारी लेना चालते हैं तो हमने drip irrigation के बारे में एक अलग से वीडियो बनाया है तो वहां आप हमारे चैनल पर विजिट करके उस drip irrigation वाले वीडियो को देख लें तो आपको drip irrigation के बारे में संपूर जानकारी मिल जाएगी आइए बात करते हैं अब देखें लिए हमने इसमें करते हैं कुछ पाइप लगाने के लिए उसमें कुछ टैंक बनाते हैं टैंक बनाने के बाद वहीं पर हम कुछ फटिलाइजर का एक टैंक बना दिया जाता है और उसे माध्यम से हम जो है इसमें देखें इसके बारे में थोड़ा सा और बात करें तो इसमें अगला पॉइंट आता है वर्टिगेशन का कि यह जो है कशीओग होता है तो इसमें कौन-कौन से और वर्वरकों का अपयोग होता है उन पे दिया में पात करें अब नाइट्रोजन परलाजर का भी है कर सकते हैं वह सब राधर का भी उप्योग कर सकते हैं लेकिन अब देखिए लेकिन यहां सब्द लग गया तो समझ लेजिए कोई गड़वर मामला है तो देखिए पुरवरेट जो है यहां पर हम देते हैं तो सबसे पहले तो उसके लिए एक चीर हो जाई होनी चाहिए कि यह जो है अच्छी त लूप से जल में घुलंसील होने चाहिए ताकि यदी यह उनको जब जल में मिला तो अच्छी तरीके से घुल जाए और यदी वह गुलेंगे नहीं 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 है तो यह जो जो पूरे सिस्टम को खराब कर देते हैं और वो डिपर बंद हो जाते हैं और पौदे तक कसल कारीगडर की आवसक्ता होती है उसे ईकल में किलाओ से सुधार करवाने लिए ऍद्रम खर्चा जादा आता है तो ऐसे पहले से का मध्यान र्खते हुए क्या करते हैं दानेदार रूप में आएका उप्योग करते हैं जो की वाटर से अच्छी तरीके से पानी में गुलंसील हो ऐसे फटलाजर का उप्योग करते हैं अब देखिए यहां पर क्या होता है सबसे नंबर एक पर तो हम यहां पर यूरिया दे सकते हैं नाट्रोजन फटलाजर में यूरिया का भी प्रियोग कर सकते हैं अमोनियम सलफेट का कर सकते हैं और डाय आम्होनियम फासपेट इनका प्रियोग कर सकते हैं लेकिन कभी करके यहां पर हम कभी सुपर फौसपेट का प्रियोग नहीं किरते हैं चैंड 29. जबी हम POTASIC FUTLIZER की बात करें तो पोटासीक फटलाजर के लिए आपका आता है POTASIVE, Sulfate और MOP अन्हीं आपको बता ही दिया, मिरोटा पोटास ठीक है तो यह जो है POTASIVE, मिरोटा पोटास, DEP और यूरिया और Ammonium Sulfate इन और्वरकों का हम प्रियोग कर लेते हैं वज़िफिए के अंतरगत ठीक है वेकियों लिए आ निवे तो इसके पात करते हैं इसकी तखनीद का है इसकी टेखनुलोजी क्या है ये कैसे कारड करती है तो देखिए इसके लिए हमने क्या किया एक वैल होगा आपका वैल होगा वैल का मतलब कुवा होगा और कुवे में जल भरा होगा ठीक है और टैंक बनाने के बाद यहां पर कुछ एक जो है आपका फिल्टर लगा दिया जाता है जिसे हम बोलते हैं सेंड फिल्टर और सेंड फिल्टर के बाद आगे एक और फिल्टर लगा दिया जाता है जिसे हम बोलते हैं स्क्रीन फिल्टर जिसे हम बोलते हैं स्क्रीन फिल्टर और screen filter के अलावा यहां पर जो है आपकी sub यह जो man pipe होता है इस man pipeline से ही आपकी sub pipeline जोड़ दी जाती है sub pipeline आपकी जोड़ दी जाती है जैसे कि यह हो गई यह हो गई यह हो गई और इन ही के पास जो यहां पर dripper लगे होते हैं और ड्रिपर के पास ही जहां पर इनके ड्रिपर लगे होते हैं वहीं पर आपके पौधे होते हैं तो यह जो है यह आपके पौधे हो गए यह आपके पौधे और इनहीं के रूट जौन में हम पानी को देते हैं इनहीं के रूट जौन में हम बूंद मूंद के माध्यम से जल क को देते हैं तो यहीय पंदती आपकी ड sekarang प्रिकस्न क्यालाता है अप देखिए इसमें किसीफी प्रकार के जैसे बालू हो गई आपकी बालू इसमें किसी भी प्रकारा का कुऑ nhất क्चडा यहां तो यहां पर साफ कर देता है उसके बानी को आगे बेजता है उसके जब यहां पर कोई algae आ जाती है फंगस आ जाता है कोई भी biological इसमें कोई factor होता है जो कि यहां पर अवरोज पैदा करता है तो वो इससे साफ करता है screen filter screen filter के बाद पानी food रूप से यहां पर आ जाता है अब देखिए बात करते हैं कि fertilizer के लिए हम क्या करते हैं तो fertilizer के लिए हम यही पर एक tank बना देते हैं जिसमें हम fertilizer को भर देते हैं तो यह एक आता है आपका मैं यहां बहुता है यहां पर फॉथ यहां यहां से बंद कर दिया जाता है यान Karios度 यहां पानी जब यहां तक जाएगा तो यहां से बंद कर दिया जाएगा और यह pan is सीधा venturi में होते हुए सीधा सीधा में जाएगा पाइप लाइंज के बात पौदों तक पहुचा दिया जाएगा इसी पत्ती को हम वह भी बढ़ जाती है means water use efficiency जो 90 से 95 प्रत्सत है वह कम मात्रा में पानी की कम मात्रा में water use efficiency भी हमारे पौधे अच्छी तरीके से ग्राड कर लेते हैं और जो fertilizer होते हैं उनकी भी मात्रा हमें कम देनी पड़ती है और कम मात्रा में ही पानी को जो है fertilizer का उप्योग बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाता है और पौधे भी हमारे इसमें जो है अच्छा उत्पादन देते हैं लगबग उत्पादन जो होता है वह साठ प्रतिसत अधिक होता है पौधों की द्वारा या किसी फसल की द्वारा उत्पादन जो है लगबक साथ प्रतिसत तक बढ़ जाता है और इनका उप्योग इस पध्धती का उप्योग हम किन चेत्रों में करते हैं तो देखिए एक तो आपका सब्जी के लिए फ्रूट्स के लिए और आपका बागवा पानी चेत्र के लिए इन पध्धतियों का प्रयोग किया जाता है और दूसरी चीछ इन पध्धतियों का प्रयोग उन चेत्रों में किया जाता है जहां पर पानी की कमी होती है और पानी की कमी होने के साथ साथ फर्टिलाजर को हमें अच्छी रूप से और कम मात्रा में दे तो यह बात थी आपकी फाइटीगेशन यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट सेर अवस करें और यदि आपने अभी तक वाला वीडियो हमारा नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाएए सर्च करिए हर तरीके की वीडियो पश्चा की तयारी के लिए वहां पर आपको देखने कु मिले आप चैनल पर लक़ी विजिट कीजिए और अपने आपको और अपने दोस्तों को भी ग्यानबान बनाएए आप से अगे मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक विस्त करता से लिए जाइन